चेस में अगर हमें जीतना है तो हमें सामने वाले के राजा को चेकमेट देना होता है याने की शेय और मात इसका मतलब होता है कि सामने वाले का जो राजा है वो कहीं पे भी मूफ नहीं कर सकता वो कहीं पर भी जाना चाहे तो उसे हमारे मुहरे अटैक कर रहे हो जैसे इस केस में अगर ये हमारा हाती सामने वाले हाती को मार देता है तो उनके राजा पर एक तरफ से हमारा हाती और दुछ तरफ से हमारा उट अटैक कर रहा है तो अब उनका राजा कहीं नहीं जा सकता औ और हमने उनको दे दिया चेक्मेट शत्रंज खेलते वक्त आपको अपनी हर चाल बड़ी ही सोच समझदारी के साथ खेलना है अब तो आपने सीखी लिया कि शत्रंज के अलग-अलग मोहरे को क्या कहते हैं उनकी चाले कैसे होती हैं और शत्रंज के खेल को कैसे जीतते हैं तो इस मज़ेदार खेल को एंजॉई कीजिए विश्यू अब वेरी हैपी प्लेइंग